हेलो गाइस, आज संडे है और संडे को हिंदू का एडिटोरियल नहीं आता है, तो मैंने इस न्यूज़ आर्टिकल को पिकअप पिक किया है और आज हम लोग इसी न्यूज़ आर्टिकल को उसका हिंदी ट्रांसलेशन, इसमें इंपॉर्टेंट vocabulary है, उसको समझने का प्रयास करेंगे। गाइस, यदि आप पहली बार देख रहे हैं तो आप ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि एवरी डे मॉर्निंग सेवन ओ क्लॉक आपके लिए ये चैनल उपलब्ध करवाता है एडिटोरियल का पूर्ण एनालिसिस इन हिंदी, साथ ही साथ इंपॉर्टेंट vocabulary, इडियम्स, फ्रेजेस और grammar जो होती है उस पर चर्चा की जाती है। तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को आप लास्ट तक देखिए, तब आपको एक आइडिया लगेगा, right. Let's start. Congress driving Modi's growth says Mamata. अब ये ममता बनर्जी है, ये सीएम है वेस्ट बंगाल की, अभी गोवा में गई है, गोवा गई है। अब गाइज कभी-कभी आपको हेडिंग पे grammar, हेडिंग जो न्यूज आर्टिकल का जो हेडिंग होता है उसके grammar पे नहीं जाना चाहिए। यहाँ ये कह रहा है जो कांग्रेस जो है मोदी जी की ग्रोथ को आगे बढ़ा रहा है, इसका मतलब ये हुआ। She slams party's delayed decision. अब ये शी मतलब ममता बनर्जी, स्लैम मतलब you know बिल्कुल डांटना, फटकारना या फिर आरोप लगाना। जो कांग्रेस पार्टी का जो डिसीजन होता है वो डिलेड होता है, डिले होता है, उसके लिए उसको उस पर आरोप लगाई है। Modi ji is going to be more powerful because of the Congress. अब कह रहा है गाइस जो मोदी जी प्राइम मिनिस्टर है वो और ज़्यादा ताकतवर बनेंगे कांग्रेस के वजह से। Trinamool Congress chairperson Mamata Banerjee said, जो तृणमूल कांग्रेस है, जो सीएम वहाँ की ममता बनर्जी है, उसकी पार्टी क्या है तृणमूल कांग्रेस, और उन्होंने ये कही है as she continued her attack on the Congress during her visit to Goa. जैसे कि वो लगातार कांग्रेस पे अटैक किए जा रही है, वो उसके गोवा विजिट पे वो कांग्रेस को बार-बार अटैक की जा रही है और इसी अटैक के संदर्भ में उन्होंने ये बात, ये आरोप लगाया। The West Bengal chief minister also accused the Congress of not being serious about politics. अब वेस्ट बंगाल की जो सीएम है ममता बनर्जी, उन्होंने एक्यूज्ड किया किसको, कांग्रेस को। एक्यूज के बाद हमेशा ऑफ लगता है गाइज कि वो पॉलिटिक्स को लेकर के, राजनीति को लेकर के सीरियस नहीं है, गंभीर नहीं है। It was not taking decisions on time, she alleged. Alleged means क्या होता है गाइज, कोई चीज आप किसी को कहते हो विदाउट एनी प्रूफ, राइट, तो उसको एलेज्ड कहते हैं। तो उन्होंने ये कहा कि जो कांग्रेस पार्टी है कोई डिसीजन जो है, कोई निर्णय जो है टाइम पे नहीं लेती है, साथ ही साथ उसको वो राजनीति को सीरियस नहीं लेती है, तो इस तरह के उन्होंने आरोप लगाई।
They did not take politics seriously. Modi ji is going to be more powerful because of Congress. यही कह रही है जो वे लोग जो है पॉलिटिक्स को सीरियसली नहीं लेते हैं और मोदी जी इसी वजह से और ताकतवर बनेंगे। If one cannot make the decision why the country should suffer for that, she stated. उन्होंने ये कहा कि यदि कोई, यदि कोई पार्टी, इफ वन, वन आ रहा है कांग्रेस पार्टी के लिए और वन आ रहा है कोई पार्टी के लिए इस आर्टिक-, आर्टिकल के संदर्भ में, तो ये, ये कह रहा है यदि कोई पार्टी समय पे डिसीजन ना ले और न, ना ले सकती हो तो उसके लिए देश क्यों सफर करना चाहिए, राइट। शी स्टेटेड, उन्होंने कहा। This was the second day in a row. अब ये है जो लगातार, ये जो इन अ रो मीन्स लगातार एक पंक्ति, मतलब ये एक के बाद एक, ये दूसरा दिन है दैट जब she had targeted the Congress, उन्होंने कांग्रेस को टारगेट किया। Her criticism of the grand old party came on the day when Congress leader Rahul Gandhi was visiting Goa. अब कह रहा है गाइस, उसका जो क्रिटिसिज्म है, उसका जो यू नो वो क्रिटिसाइज जो कर रही है कांग्रेस को, जो कि ग्रैंड ओल्ड पार्टी है, वो कब हुआ है? जब राहुल गांधी गोवा विजिट कर रहे हैं, उसी समय उन्होंने कांग्रेस को क्रिटिसाइज किया है। Reacting to her remarks, reacting to her remarks, her means Mamata Banerjee, उन्होंने जो कहा है उसको रिएक्ट करते हुए, उस पे जवाब देते हुए वेस्ट बंगाल प्र-, वेस्ट बंगाल प्रदेश Congress president Adhir Ranjan Chowdhury observed that. अब वेस्ट बंगाल जो कांग्रेस, अ, प्रदेश का प्रेसिडेंट है अधीर रोज-, रंजन चौधरी, उन्होंने ऑब्जर्व किया कि Mrs Banerjee was the Trojan horse of the BJP. अब जो मिस्टर बनर्जी है वो बीजी, बीजेपी का ट्रोजन हॉर्स है। अब ट्रोजन हॉर्स क्या होता है गाइज? ट्रोजन हॉर्स एक वायरस होता है, आप लोग जानते हैं, लेकिन दूसरे, दूसरा इसका मीनिंग ये होता है जो कोई व्यक्ति किसी के लिए यू नो सीक्रेटली काम करता हो उसके दुश्मन को हराने के लिए, तो बीजेपी यहाँ ये कांग्रेस जो राम अधीर रंजन अधीर चौधरी है वो बीजेपी का ऑफकोर्स दुश्मन है पॉलिटिकली, और उसके लिए ये काम कर रही है, इसके इसीलिए वो अधीर रंजन चौधरी ने ममता बनर्जी को ट्रोजन हॉर्स कहा है, राइट। तो this is what we have seen this small lovely news article. Tomorrow again we will meet with every day. आपको, uh, you know seven O clock आपको मिल जाता है, तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे आपके इंग्लिश, इंग्लिश की vocabulary, साथ ही साथ इंग्लिश का कॉम्प्रिहेंशन, इंग्लिश का बहुत ओवरऑल पैकेज है guys, right. What editorial is, it is overall package of you know all the areas of English, right. कैसे इंप्रूव किया जा सकता है, तो आप जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks, thanks for watching, see you tomorrow.